प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः की गणित का दूसरा अध्याय जो कि है पूर्ण संख्याएँ। और पूर्ण संख्याओं में हमने जाना था कि वे संख्याएँ जो शुरू शून्य से प्रारंभ होती हैं, अर्थात हमारी गिनती वाली संख्याओं में अगर हम शून्य को और ऐड कर दें तो वो क्या बन जाती है? पूर्ण संख्या, जो कि अनंत तक चलती है और प्रारंभ कहाँ से होती है? शून्य से होती है। साथ ही हमने जाना कि पूर्ण संख्याओं के विभिन्न प्रकार के गुणों में एक गुण था तत्समक। तत्समक अर्थात वह संख्या जिसे किसी संख्या में जोड़ने पर, घटाने पर, गुणा करने पर या भाग देने पर दूसरी संख्या में कोई परिवर्तन नहीं आता। और शून्य इसमें योज्य तत्समक है, अर्थात शून्य को किसी भी संख्या में जोड़ने पर संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसी प्रकार से एक को किसी अन्य संख्या से गुणा करें तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, है ना? हमने जाना था। तो चूँकि शून्य और एक अपने आप में इन सबसे अलग हो गए ना, तत्समक तो है ही है। इसके अलावा इनमें और भी बहुत खासियतें हैं जिसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हम सबसे पहले शून्य के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात है शून्य एक विशेष भूमिका में। जैसे कि हमने बात की कि शून्य कुछ अलग है, कुछ विशेष बातें हैं, तो वो क्या बातें हैं देखते हैं। सबसे पहली बात, सबसे छोटी पूर्ण संख्या है। तो अभी हमने बात की थी कि पूर्ण संख्या हमारी कहाँ से प्रारंभ होती है? शून्य से प्रारंभ होती है। शून्य, एक, दो, तीन, चार, और ये कहाँ तक चलती है? अनंत तक हमने बात की थी। और हमने यहाँ देखा कि सबसे छोटा सब बाएं हाथ की तरफ होता है ना, तो बिल्कुल शून्य क्या है? सबसे छोटी पूर्ण संख्या है। आगे चलते हैं, पूर्ण संख्या में जीरो का पूर्ववर्ती नहीं होता है। पूर्ववर्ती के बारे में भी हम बात कर चुके हैं। पूर्ववर्ती अर्थात ठीक पहले आने वाला। तो यहाँ पर जैसे हम देखें, चार का पूर्ववर्ती कौन है? तीन, तीन का पूर्ववर्ती दो, दो का पूर्ववर्ती एक, और एक का पूर्ववर्ती शून्य होता है। और शून्य का पूर्ववर्ती, यहाँ तो शून्य का पूर्ववर्ती कुछ भी नहीं ना। तो हमने जाना है कि पूर्ण संख्याओं में शून्य का पूर्ववर्ती नहीं होता है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट बिंदु है तीसरा, जीरो ना तो धनात्मक होता है ना ही ऋणात्मक। अब आप सोच रहे होंगे कि ऋणात्मक और धनात्मक कहाँ से है, तो बच्चों आपका सोचना वाजिब है क्योंकि अभी तक हमने इनके बारे में नहीं पढ़ा है, पर हम आगे आने वालों में पाठों में इनको पढ़ने वाले हैं, जहां हम जानेंगे कि जो संख्याएं हैं जीरो, एक, दो, तीन, चार, तो हम देखेंगे कि इसके आगे भी कुछ संख्याएं होती हैं, माइनस एक, माइनस दो, और इसी प्रकार से आगे चलती रहती हैं। तो यहाँ आप ध्यान अगर दें तो शून्य के दाएं हाथ की तरफ धनात्मक संख्या है, जबकि बाएं हाथ की तरफ ऋणात्मक संख्या है। और चूंकि शून्य इन दोनों के ठीक बीचों बीच है, तो आप समझ गए ना तो ये धनात्मक है ना ही ये ऋणात्मक है, ठीक है ना। चलते हैं चौथे बिंदु पर, जीरो ना तो भाज्य है संख्या है ना ही अभाज्य। तो बच्चों भाज्य और अभाज्य क्या होता है ये हम आगे पढ़ने वाले हैं। आप तो सिर्फ अपनी जानकारी के लिए इसको नोट डाउन कर लें, ताकि जब कभी भी आपको शून्य के बारे में सोचना हो तो ये नोट्स आपके काम आ जाए, ठीक है ना। तो जीरो ना तो भाज्य संख्या है ना ही अभाज्य संख्या है। चलते हैं अगले बिंदु पर, पांचवें पर, किसी भी शून्येतर संख्या की घात शून्य होने पर मान एक होता है।
अब बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बिंदु है, इसको तो आप विशेष तौर पर नोट कर ही लीजिएगा। क्या कह रहा है, किसी भी शून्येतर संख्या, शून्येतर का मतलब होता है शून्य से इतर, अर्थात शून्य के अतिरिक्त। तो हमने मान लिया कोई एक संख्या ए है जो शून्य के बराबर नहीं है, शून्य से इतर है, अर्थात शून्य नहीं होगा और कुछ भी हो सकता है, ठीक है। उसके घा उसके घात ज़ीरो होने पर, अर्थात अगर हम इसकी घात ज़ीरो ले लें तो इसका मान क्या होता है, एक, और घात के बारे में भी हम आगे ही पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और आगे देखते हैं हम जीरो के बारे में और जानने के लिए। जीरो से संक्रियाएं, संक्रियाएं का मतलब होता है जोड़ बाकी गुणा भाग, ये सभी सभी क्या कहलाती हैं, संक्रियाएं, ठीक है। तो हम जानेंगे कि जीरो से जोड़ने पर, जीरो से घटाने पर, जीरो से भाग देने पर या जीरो से गुणा करने पर हमें क्या प्राप्त होता है, ठीक है। और यहाँ एक चीज़ इसने और लिखी, एक कोई चर राशि है, चर राशि का मतलब होता है कुछ भी मान हम रख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम योग की। तो आप देख पा रहे हैं ए प्लस ज़ीरो बराबर ए, अर्थात अगर मान लीजिए मैं ए की जगह सात मान लूँ, तो सात में अगर मैं शून्य को जोड़ूँ तो मुझे क्या प्राप्त होने वाला है। देखिए इसको कुछ इस तरह से सोच सकते हैं कि मेरे पास सात फूल हैं और मुझे किसी ने कुछ भी फूल लाकर नहीं दिया, तो अब बताएं मेरे पास कुल कितने फूल होंगे? बिल्कुल मेरे पास सात फूल ही रहने वाले हैं। अर्थात इस शून्य से इस संख्या पे कोई परिवर्तन नहीं है, सात का सात प्राप्त हुआ। और अगर मैं क्रम बदल दूं, अर्थात शून्य को पहले लिख दूं और संख्या को बाद में लिख दूं, तो भी हमारा मान क्या होने वाला है? मेरे पास कुछ नहीं था लेकिन सात फूल आ गए, तो अब मेरे पास कुल कितने फूल हैं? सात फूल हैं। आ रही ना ये बात? तो इसी आधार पर हमने बताया था कि चूंकि शून्य को जोड़ने से संख्या के मान में अंतर कुछ भी नहीं आ रहा, वही की वही संख्या प्राप्त हो रही है, तो इसी आधार पर तो इसको हमने योज्यतात्मक कहा था ना। तो आप समझ जाएं इस बात को अच्छे से समझ लें कि शून्य जोड़ने से चाहे उसको आगे जोड़ा जाए चाहे पीछे जोड़ा जाए, संख्या के योग पर कोई परिवर्तन नहीं होता है। चलते हैं अगले बिंदु पर जो कि है व्यवकलन। तो इसी प्रकार से अगर हम घटाएं, मान लीजिए हमारे पास संख्या है बारह और बारह में से हमने शून्य को घटाया, कुछ इसी तरह से समझ लीजिए कि मेरे पास बारह रुपये थे और मैंने किसी को एक रुपया भी नहीं दिया, शून्य रुपये दिए, तो मेरे पास कितने रुपये बचे? बिल्कुल बारह ही बचेंगे, कुछ भी अंतर नहीं हुआ ना। तो ये उसी प्रकार से अगर किसी संख्या में से शून्य को घटाया जाए तो वापस वही संख्या प्राप्त हो जाती। लेकिन ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इसको उल्टा कर दूँ, ज़ीरो में से बारह को घटा दूँ, ठीक है ना, यानी कि अगर मान लीजिए मेरे पास कुछ भी रुपए नहीं है और मेरे से कोई बारह रुपये लेने आ गया, तो क्या ये संभव है? नहीं है ना संभव, मैं दे ही नहीं पाऊंगी, दे पाऊंगी क्या? लेकिन हमारी गणितीय भाषा में इसको नए शब्द से काम लिया गया जो कि है माइनस बारह, ऋणात्मक बारह। जैसा कि मैंने अभी बताया आपको कि ये माइनस की संख्याएं हम अगले आपके पार्ट जो कि पूर्णांक है उसमें विस्तृत चर्चा करेंगे। फिलहाल तो आप इतना जान लें कि ये मान इन दोनों में अंतर आ गया। जब हमने ज़ीरो को बाद में घटाया तो संख्या में कोई परिवर्तन, लेकिन अगर ज़ीरो में से संख्या को घटाया तो अंतर आएगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको अच्छे से ध्यान देनी है। यहाँ पर पे योज्य में हम इसका क्रम विनिमय कर दें, क्रम बदल दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम पूरी बात कर चुके हैं ना। अब यहाँ पर पे शून्य में फ़र्क पड़ता है और जबकि संख्या ऋणात्मक आ जाती है। तो ये छोटे छोटे बिंदु हैं, आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं कि इन दोनों में अंतर है।
अब बात करते हैं हम गुणा की। तो गुणा की बात बच्चों मैं आपको बता दूँ कि जनरली होता क्या है कि बच्चे योग और गुणा को एक जैसा समझ लेते हैं, खासकर शून्य के मामले में, जबकि आप जानते हैं ये बहुत अंतर वाली बात है। बार बार योग को ही तो गुणा कहते हैं, लेकिन एक बार योग को तो गुणा नहीं कह पाएंगे ना हम। तो ऐसे में गलती क्या होती है? गलती ये होती है, जैसे यही यही एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर मैं सात को शून्य से गुणा करूं तो क्या मान प्राप्त होगा, बताएं? बिल्कुल हो सकता है आप में से कुछ को पता हो, कुछ को ना पता हो, तो मैं आपको बता दूं शून्य ही हो जाएगा। तो देखें आप, ये यहाँ सात में शून्य को जोड़ा तो सात प्राप्त हुआ, अर्थात संख्या में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। लेकिन यहाँ तो संख्या ही बदल गई, शून्य आ गया, अर्थात शून्य ने इसको अपने जैसा कर दिया। कुछ इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि हमसे जो टकराएगा वो शून्य हो जाएगा। ये बात कौन बोल रहा है? बिल्कुल शून्य बोल रहा है। शून्य कह रहा है मैं इतना पावरफुल हूँ, इतना ताकतवर हूँ कि अगर कोई मुझसे टकराएगा तो मैं उसको भी शून्य कर दूंगा। लेकिन अगर कोई मुझसे प्यार से मिलेगा, देखिए प्लस को हम कुछ प्यार वाली भाषा से समझ सकते हैं, तो अगर कोई प्यार से मिलता है तो मैं उसको कुछ नहीं कहूँगा, उसको वैसा ही रहने दूंगा। लेकिन अगर कोई मुझसे टकराएगा तो उसको मैं शून्य कर दूंगा। तो ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है कि अगर शून्य से हम किसी संख्या को चाहे तो पीछे से गुणा करें, चाहे आगे से गुणा करें, अर्थात कहीं से भी टकराए वो उसको क्या कर देगा, बिल्कुल अपने जैसा कर देगा, शून्य कर देगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है, इसे भी आप याद रखिएगा, ठीक है। और दोनों में अंतर है, ये चीज़ तो हमें पता है। तो देखिए हर चीज़ अपने आप में थोड़ी थोड़ी सी भिन्न है। अब बात करते हैं भाग की, ये तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप कह रहे होंगे मैडम सब इंपॉर्टेंट बता रहे हैं, तो बिल्कुल मैं क्या करूं, मैंने तो आपको पहले ही कहा ज़ीरो बहुत विशेष अंक है और इसीलिए हम पूरा एक वीडियो इस पर पे बना रहे हैं और समझ रहे हैं, ठीक है ना। तो बात करते हैं भाग की। तो भाग के लिए हम क्या करेंगे, हम भाग दे करके देखेंगे। जैसे कि यहाँ पर पे बात हो रही है कि किसी संख्या में अगर शून्य का भाग दिया जाए तो, अर्थात मान लीजिए यहाँ पर पे हमने संख्या ले ली छः और छः में हम भाग दे रहे हैं किसका, ज़ीरो का, ठीक है। तो छः कहाँ जाएगी, बिल्कुल छः अंदर जाएगी, और ज़ीरो कहाँ आने वाला है, बाहर। अर्थात अब हम पहाड़ा किसके पढ़ने वाले हैं, ज़ीरो का, है ना। तो ज़ीरो का पहाड़ा वैसे तो हमें नहीं आता है, लेकिन कोशिश कर लेते हैं। ज़ीरो एकम, अब आप सोचोगे पता नहीं, अभी पढ़ा हमने, क्या देखा कि ज़ीरो अगर किसी भी संख्या से टकराता है तो उसको ज़ीरो कर देता है, ठीक है ना। तो अब तो आप समझ गए होंगे कि सारा पहाड़ा क्या होने वाला है, बिल्कुल जो भी टकराता जाएगा उसको शून्य कर देगा। तो ये ज़ीरो दूना ज़ीरो, ज़ीरो तीन ज़ीरो, और इसी तरीके से ज़ीरो गुणा दस भी क्या होने वाला है, ये चलता चलता शून्य होने वाला है, ठीक है। तो हमने देखा कि कितना भी बड़ा पहाड़ा पड़ ले, अगर हम सौ करोड़ तक भी पहुंच जाए तो क्या होने वाला है, शून्य होने वाला है। छः तो किसी भी हाल में नहीं आएगा ना, ठीक है ना। और अगर यहाँ छः की जगह कोई और भी संख्या रख लें तब भी वो मान तो नहीं आएगा, क्योंकि हर बार शून्य से गुणा करने पर संख्या क्या आने वाली है, शून्य। तो ऐसे में इसके लिए क्या कहा गया कि ये अपरिभाषित है, ठीक है। तो याद रखिएगा हमें शून्य का भाग किसी भी संख्या में नहीं देना है, ठीक है। अब बात करते हैं क्या शून्य में भाग जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है, देखते हैं इसको भी। उसमें क्या करना है हमें, अब की बार हमें शून्य को पीछे रखना है, सॉरी शून्य को आगे रखना है और संख्या को पीछे रखना है, अर्थात जीरो को भाग में अंदर देना है और छः को बाहर रखना है, ठीक है। और ये मान जैसे कि हम बता चुके हैं शून्य आएगा, कैसे आएगा देखते हैं। अब हम बात करते हैं पहाड़े की, तो पहाड़ा यहाँ किसका पढ़ा जाएगा? बिल्कुल छः का पढ़ा जाएगा, छः कम छः, छः दूनी बारह, ठीक है ना। और अगर हम ध्यान से देखें तो सबसे बड़ी पहला पहले नंबर पे छः आ रहा है जो कि इससे बड़ा है, तो इससे पूर्व बिल्कुल अभी हमने इस पार्ट में पढ़ा है कि एक से पूर्व भी क्या होता है, शून्य होता है। तो हम वैसे हमें आदत होनी चाहिए, हम पहाड़े को अगर शून्य से पढ़ के समझना शुरू करें तो हमें बहुत बहुत सुविधा हो जाती है। तो इस चीज़ को हमेशा याद रखना, और इसका उत्तर तो हमें पता है वही शून्य से टकराने पर शून्य हो जाएगा, है ना। तो छः का पहाड़ा कितनी दफ़ा पढ़ने पर शून्य आ रहा है? बिल्कुल शून्य दफ़ा पढ़ने पे, तो पूरा पूरा भाग चला गया ना, चला गया ना, आपने देखा। तो ऐसे में हम समझ गए कि अगर यहाँ पर पे छः की जगह कोई और संख्या से भी अगर हम भाग दे रहे होते तो मान कितनी दफ़ा जाता? बिल्कुल शून्य दफ़ा जाते। तो हमारा उत्तर क्या आ रहा है? शून्य आ रहा है। अर्थात हम अगर ज़ीरो में किसी भी संख्या का भाग देंगे तो वो शून्य होगा, लेकिन ज़ीरो का भाग किसी भी संख्या में नहीं देंगे। आ रही है ना बात समझ में? तो दोनों बातों में आप अगर हम देखें तो चारों के चारों संक्रियाएँ अपने आप में स्पेशल हैं। अब चलते हैं हमारी अगली संख्या पर, जो कि है संख्या एक, और इस पर पे हमने बिंदु डाला संख्या एक पर एक नज़र, एक पर एक नज़र। देखिए क्या कह रहा है ये, सबसे छोटी प्राकृत संख्या। तो प्राकृत संख्या जिसको हम गिनती वाली संख्या कहते हैं, हम जानते हैं ये कहाँ से प्रारंभ होती है, एक से। गिनती तो हमने एक से सीखी ना, तो गिनती कहाँ से शुरू होती है, एक दो तीन चार, और ये कहाँ तक चलती है, अनंत तक। तो हमारी सबसे छोटी प्राकृत संख्या क्या हो गई, बिल्कुल एक हो गई। इसके बाद करते हैं प्राकृत संख्या में एक का पूर्ववर्ती नहीं होता। अभी हमने समझा पूर्ववर्ती मतलब ठीक पहले का, तो एक का पूर्ववर्ती प्राकृत संख्या में तो नहीं होता, हाँ पूर्ण संख्या में एक का पूर्ववर्ती क्या होता है, शून्य होता है। तो यहाँ ध्यान दीजिए कि हम बात करें प्राकृत संख्या में, तो प्राकृत संख्या में एक का पूर्ववर्ती नहीं होता है। आगे करते हैं रोमन संख्या में भी समान चिन्ह के रूप में। तो जैसे कि बच्चों हम रोमन संख्या पिछले पार्ट में पढ़ चुके हैं, तो रोमन संख्या में भी इसी प्रकार से इसको काम में लेता है, ठीक है। वो बात अलग है थोड़ा डिज़ाइन बनाने के लिए इसको ऐसे कर देते हैं, बाकी रोमन संख्या में भी एक को इसी प्रकार से लिखा जाता है। किसी संख्या को एक से गुणा करने पर या भाग करने पर वही संख्या प्राप्त होती है, जो कि हमारा गुणात्मक तत्समक है। हम जानते हैं किसी भी संख्या को एक से गुणा कर दें तो उस संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता, अर्थात वही संख्या प्राप्त हो जाती है। छः को अगर मैं एक से गुणा करूं तो छः होगा, और एक को अगर छः से गुणा करूं तो भी छः होगा, अर्थात संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता, और यही इसको गुणात्मक तत्समक बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट है एक स्वयं का।
एक स्वयं का क्या होता है? गुणांक भी होता है, वर्ग भी होता है, वर्गमूल भी होता है, घन भी होता है, घनमूल भी होता है। आप सोच रहे होंगे ये सब मैंने क्या कह डाला। बिल्कुल, अगर हम आगे पढ़ेंगे गुणांक मीन्स गुणा करने वाला अंक, तो एक का गुणांक खुद एक होता है, एक का वर्ग भी एक ही होता है, एक का वर्गमूल भी एक होता है, एक का घन भी एक होता है और एक का घनमूल भी एक ही होता है। ठीक है, ये आप नोट कर लीजिए ताकि जब हम आगे इन सब बिंदुओं को पढ़ेंगे तो आपको रिवाइज हो जाएगा। अगला बिंदु है सातवां, एक सबसे छोटी धनात्मक विषम संख्या है। तो बच्चों अभी जैसे हमने बात की थी किसकी, ऋणात्मक और धनात्मक संख्याओं की, तो जैसे कि हमने बात की थी कि शून्य के इस तरफ एक दो तीन चार और इस तरह से संख्याएं चलती हैं और इस तरफ माइनस एक माइनस दो और ऋणात्मक संख्याएं चलती हैं। ठीक है, तो अब बात करें हम यहाँ पर पे धनात्मक संख्याओं की, तो धनात्मक संख्या किस तरफ है, इस तरफ है, ठीक है ना। और शून्य तो हमने बात की, ना तो धनात्मक है ना ही ऋणात्मक है। तो धनात्मक संख्या कहाँ से शुरू हुई, एक से शुरू हुई ना। तो सबसे छोटी, सबसे छोटी धनात्मक संख्या कौन है, एक है। और उसमें भी अगर हम विषम संख्या की बात करें तो वो एक ही होती है। और विषम संख्या तो हम पूर्व में पढ़ चुके हैं, वे संख्याएं जिनमें दो का पूरा पूरा भाग नहीं जाता है। आगे करते हैं, एक ना तो भाज्य संख्या है ना ही अभाज्य संख्या है। जैसे कि हमने पूर्व में पढ़ा था कि ज़ीरो ना तो भाज्य संख्या है ना ही अभाज्य संख्या है। तो इसी प्रकार से आप ये भी नोट डाउन कर लीजिए, जब हम भाज्य अभाज्य पे विस्तृत चर्चा करेंगे तो हम जानेंगे कि एक ना तो भाज्य संख्या है ना ही अभाज्य संख्या है। तो शून्य और एक दोनों के दोनों ना तो भाज्य संख्याएं हैं ना ही अभाज्य संख्या है। तो बच्चों हमने आज इस वीडियो में ज़ीरो और एक के बारे में बहुत महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा की है। उम्मीद है आपको सब समझ में आ गए होंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए प्रश्नों के साथ, नए तथ्यों के साथ। जुड़े रहिए। Thank you.